हेलो, नमस्कार, गुड आफ्टरनून। मैं अमित एक बार फिर से आप सब लोग का स्वागत करता हूं ISRO Academy के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, कुछ पिछले कुछ दो दिनों से मैं आप लोग के बीच में लाइव सेशन करंट अफेयर का लेके नहीं आ पा रहा हूं, कुछ कारणों की वजह से, उसके लिए एक्सट्रीमली सॉरी। लेकिन आज कोशिश किया है कि आपको रिकॉर्डेड वीडियो के माध्यम से मैं 16 और 17 इन दो दिनों का, यानी 16 और 17 DECEMBER का जो करंट अफेयर जो आपका छूट गया मेरे लाइव सेशन के ना आने की वजह से, वो मैं आपको आज दोनों दिन का करंट अफेयर लेके आया हूँ रिकॉर्डेड वीडियो के माध्यम से। तो आज का जो वीडियो वो रिकॉर्डेड होगा, लेकिन नेक्स्ट डे से वो आपका लाइव सेशन आपके बीच में आएगा। आज रिकॉर्डेड फॉर्म में मैं आपको अपना वीडियो उपलब्ध करा पा रहा हूँ, कुछ कारणों की वजह से नहीं आ पा रहा था। एक बात और कहना चाहूंगा कि आज के वीडियो में मैंने कुछ रिलेवेंट क्वेश्चंस भी रखे हैं जो 16 और 17 तारीख के करंट अफेयर्स से जुड़े हुए जितने भी पॉइंट्स हैं उसको तो मैं एक्सप्लेन करूंगा ही करूंगा, उससे रिलेवेंट जितने भी चीजें हैं जो उसमें जुड़ सकती थी, वो स्टैटिक पार्ट सब कुछ इस वीडियो में कवर किया है मैंने, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा आज का सेशन। आज वन वे कम्युनिकेशन होगा। आज आप सवाल का जवाब तो नहीं दे पाओगे मुझे, क्योंकि मैं सवाल पूछ भी नहीं पाऊंगा, रिकॉर्डेड फॉर्म में चल रहा है इस वजह से। लेकिन हाँ, आपको बहुत ही अच्छे लेवल के क्वेश्चंस, उसके रिलेवेंट स्टैटिक पार्ट्स और बाकी सारी चीजें भी मैंने कवर किए हैं, ठीक है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज का सेशन। जो आज का सेशन है हमारा, इस सेशन में आपको जो है सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पर मिल रहा है। सबसे पहला क्वेश्चन है कि 15 DECEMBER को लोसार महोत्सव किस राज्य में मनाया गया है, ठीक है ना। 15 DECEMBER को लोसार महोत्सव, लोसार महोत्सव किस राज्य में मनाया गया है? तो ये फिलहाल के लिए मनाया गया लद्दाख में मनाया गया है, ये ध्यान रखिएगा। और ये लद्दाख में बहुत पुराना महोत्सव है, तकरीबन 15वीं सदी से या शताब्दी से कह सकते हैं, 15वीं शताब्दी से मनाया जा रहा है। तो बहुत पुराना जो है ये महोत्सव वहां पे मनाया जाता है, लोसार महोत्सव, ठीक है। और ये किस डेट को मनाया गया वो डेट भी आप थोड़ा ध्यान रखिएगा, 15 DECEMBER को मनाया गया है लोसार महोत्सव, कहां पर? लद्दाख में, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पर। इसका जवाब आप लोग को मिल गया होगा। आप लोग अच्छे से पेन कॉपी लेके बैठिए इसे नोट करने के लिए, क्योंकि आज जो भी मैं बताने वाला हूँ उसमें बहुत सारी चीजें आपको मिलने वाली हैं। तो ये सब आप नोट करते हुए चलिएगा एक तरफ से, जो आपको काफी हद तक हेल्प करेगा आने वाले एग्जाम में, ठीक है। अच्छा, अगला है एक सवाल है, किस बीमा कंपनी ने हैशटैग गॉट योर कवर्ड अभियान शुरू किया है? फिर से बोल रहा हूं, किस बीमा कंपनी ने हैशटैग गॉट यू कवर्ड अभियान शुरू किया है, ठीक है। तो इसका सही जवाब देखते हैं जरा। एलआईसी एक ऑप्शन है, एक ऑप्शन आपका पीएनबी मेट लाइफ है, एक है मैक्स बूपा है, और दूसरा आखिरी ऑप्शन है आपका जो है भारती एक्सा और नन ऑफ दिस। तो फिलहाल के लिए ऑप्शन नंबर डी इस सवाल के हिसाब से सही है। Bharti AXA life insurance company ने जो है फिलहाल के लिए अभी एक अभियान शुरू किया है, कैंपेनिंग शुरू किया है, और उस कैंपेनिंग का नाम क्या है?
Hash tag got you covered, ठीक है। अच्छा, अब जरा बात कर लेते हैं जरा इसके बारे में, भारती एक्सा लाइफ इंश्योरेंस के बारे में। तो भारती एक्सा लाइफ इंश्योरेंस जो है उसके एस्टेब्लिशमेंट की बात करें तो वो 2008 में ये संस्था बनाई गई थी, जबकि हेड ऑफिस इनका मुंबई में है और इसके एमडी और सीईओ प्रेजेंट टाइम पे हैं मिस्टर संजीव श्रीनिवासन। फिर से बोल रहा हूँ, मिस्टर संजीव श्रीनिवासन, ये फिलहाल के लिए कौन है इसके एमडी एंड सीईओ। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है, जो कि मैंने कवर किया है। एस्टेब्लिशमेंट भी पूछ सकता है, हेड ऑफिस भी, संजीव श्रीनिवासन का नाम भी पूछ सकता है, और साथ साथ मैंने आपको जो बताया है कि गॉट यू कवर्ड नाम का कैंपेनिंग किस इंश्योरेंस कंपनी ने शुरू किया, ये भी सवाल हो सकता है। Max sorry Bharti AXA life insurance, ये भी नहीं भूलना है आपको, ठीक है। और सारे जो डिटेलिंग भी मैंने दिया है वो भी Max sorry Bharti AXA life insurance के बारे में ही दिया है। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊर्जा मंत्रालय के अधीन ब्यूरो ऑफ एनर्जी इफिशियंसी यानी BEE, bureau of energy efficiency के द्वारा राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस प्रत्येक वर्ष 14 दिसंबर को मनाया जाता है। तो एक सवाल का जवाब तो मैंने यहीं दे दिया अपने स्टेटमेंट में ही, ठीक है। इनमें से ऊर्जा मंत्रालय के राज्य मंत्री कौन है? चलो, तो मैंने पूरी तरीकों से आपको कवर करने की कोशिश की कि इस सवाल में ही दो तीन और चीजें इसमें कवर हो जाए। सबसे पहले क्या, ऊर्जा मंत्रालय के अधीन ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी यानी बीई, इसका फुल फॉर्म क्या है ये आपके सामने आ गया, के द्वारा राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस प्रत्येक वर्ष 14 दिसंबर को मनाया जाता है। तो राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस यानी कि नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे कब मनाया जाता है? तो आपका जवाब हो जाएगा 14 दिसंबर को मनाया जाता है। अगला, ये किसके अधीन में मनाया जाता है? तो ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी यानी बीईई के अधीन में मनाया जाता है, ठीक है। और अगला सवाल कि इस समय ऊर्जा मंत्रालय के राज्य मंत्री कौन है? तो ये सवाल मेरा है, जिसके ऑप्शन जरा देख लेते हैं सबसे पहले। तो mister Rajkumar Singh, mister Vibhor Rastogi, mister Radha Mohan Singh, Smriti Irani, none of this. तो फिलहाल के लिए इसका सही जवाब है मिस्टर राजकुमार सिंह यानी ऑप्शन नंबर ए, जो कि वर्तमान में ऊर्जा मंत्रालय के राज्य मंत्री हैं, ठीक है ना। तो ये सवाल का जवाब भी आप लोग को मिल गया और इसको अच्छे से नोट भी कर लीजिएगा, दो तीन चीजें जो मैंने बताई हैं आपको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अबू धाबी ग्रैंड प्रिक्स 2020 किसने जीता है? ठीक है, तो अभी अबू धाबी में grand prix formula one race race हुआ है और इसको जीता किसने, जरा पहले हम लोग देखते हैं इसके ऑप्शंस। तो ऑप्शन है Lewis Hamilton, George Russell, Esteban Ocon और मैक्स वेस्टापेन, आपके मैक्स वर्स्टापेन है। तो ये ऑप्शंस हैं। इस ऑप्शन में अगर आते हैं तो इसका ऑप्शन नंबर डी यानी कि मैक्स वर्स्टापेन जो है फिलहाल के लिए जीते हैं। कौन सा? अबू धाबी ग्रैंड प्रिक्स 2020, ठीक है। थोड़ा सा इसके बारे में भी जान लेते हैं। तो मैक्स सॉरी मैक्स वर्स्टापेन जो है ये कौन है? नीदरलैंड से है और रेडबुल की तरफ से खेलते हैं। देखो एक चीज आप ध्यान रखना कि जितने भी फार्मूला वन रेसर होते हैं वो किसी न किसी कंपनी के तरफ से खेलते हैं, ठीक है। कोई कंपनी होगी जो उन्हें प्रमोट करने के लिए अपने ब्रांड को उन्हें अपने तरफ से खेलने के लिए पैसे देती है। जैसे मैं लुइस हैमिल्टन की बात करूं जो कि बहुत फेमस है और बहुत ज्यादा आप देखेंगे इस साल तकरीबन 15-16 ग्रैंड प्रिक्स उन्होंने जीते हैं।
तो वो जो है मर्सिडीज की तरफ से खेलते हैं, है ना। तो वैसे ही ये फिलहाल के लिए मैक्स वर्स्टापेन जो है ये जो है नीदरलैंड से बिलोंग करते हैं और रेडबुल की तरफ से खेलते हैं। एक सॉफ्ट ड्रिंक वाली कंपनी है रेडबुल, नाम भी सुने होंगे और एड भी देखते होंगे आप लोग। पहली बात अगर और दूसरी बात अगर इसका इनका इनके बारे में देखें तो यह सीजन की उनकी दूसरी जीत है और पूरे करियर की दसवीं जीत है, ये भी ध्यान रखिएगा। और ये इस साल का आखिरी ग्रैंड प्रिक्स जो है कंपटीशन था फार्मूला वन रेसिंग का, ठीक है। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। अगला सवाल है, तमिलनाडु राज्य ने दुनिया का सबसे बड़ा स्कूटर कारखाना, तमिलनाडु तमिलनाडु राज्य में दुनिया का सबसे बड़ा स्कूटर कारखाना किसके द्वारा बनाया जाएगा? ठीक है, तो अभी फिलहाल के लिए देखिए ऑप्शन देखें तो एक टू व्हीलर ऑटोमोबाइल कंपनी में बजाज का नाम आता है, हीरो का नाम आता है, ओला और उबर यहाँ पर जो ऑप्शन दिए हैं ये टू व्हीलर ऑटोमोबाइल कंपनी नहीं है, ये फिलहाल के लिए हमारे देश में थर्ड पार्टी के रूप में काम करती है, ये एक एप्लीकेशन माध्यम से लोगों को सर्विस देती है। कुछ इमरजेंसी टाइम पर या आप कह सकते हैं एक शॉर्ट नोटिस पर ये लोग आपको जो है टैक्सी बुकिंग का सर्विस देते हैं और बाइक बुकिंग का, ठीक है ना। तो फिलहाल के लिए ये जो काम है सबसे बड़ा, दुनिया का सबसे बड़ा स्कूटर कारखाना लगाने की बात, वो भी कहां पर, तमिलनाडु राज्य में, वो किसने किया है, ओला ने किया है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ओला, ठीक है, ये आप लोग को ध्यान में रखना है, ठीक है। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है जरा, e agriculture spot market platform यानी कि क्या, बीम, इसमें से किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? आपके ऑप्शंस हैं N S N Y S E यानी कि New York stock exchange, B S E यानी कि Bombay stock exchange, N S E यानी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और सेबी यानी कि securities and exchange board of India. तो ये चार ऑप्शन है, पांचवा ऑप्शन है जो नन ऑफ these का है, फिलहाल ये तो है ही नहीं। तो इसका सही जवाब आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि बीएसई बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। मैं थोड़ा सा एलिबरेट करूंगा इसके बारे में, अगर पहले ऑप्शंस के बारे में देख लेते हैं। NYSE New York stock exchange ये यूएसए से बिलोंग करती है, क्योंकि नाम में ही आपको न्यूयॉर्क लगा हुआ मिल रहा है, इससे भी आप क्लियर हो सकते हैं, इस बात के अंदाजा लगा सकते हैं। न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज का जो है एक और भी नाम है, इसको डाउ जोन्स भी कहा जाता है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है, इसको डाउ जोन्स के नाम से भी जानते हैं। और ये दुनिया की सबसे बड़ी जो है फिलहाल के लिए एक स्टॉक एक्सचेंज या शेयर मार्केट है इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। अब आते हैं जरा बीएसई बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की बात कर लें तो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज इंडिया से बिलोंग करता है, भारत से बिलोंग करता है और फिलहाल के लिए इसको सेंसेक्स के नाम से जाना जाता है, तो ये आप ध्यान रखेंगे। और एनएससी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज ये भी इंडिया से बिलोंग करता है, दोनों मुंबई में स्थित हैं, बीएसई और एनएससी दोनों। फिलहाल के लिए एनएससी को निफ्टी के नाम से भी जाना जाता है, जो इनके इंडेक्स का नाम है वो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अच्छा, और आगे अगर बात करें तो सेबी, ये इन सभी जो हमारे भारत में जितने भी शेयर मार्केट्स हैं, टोटल कितने शेयर मार्केट्स हैं भारत में, 22। तो 22 शेयर मार्केट्स को रेगुलेट करने का जिम्मा किसका है, सेबी का है। Securities and exchange board of India 19 1988 में बनाई गई थी सेबी, और इसके नाम से सेबी एक्ट भी पास हुआ है, ठीक है, इसके नाम से सेबी एक्ट भी एक पास हुआ है। और ये जो सेबी एक्ट पास हुआ वो पास हुआ उन्नीस सौ बानवे में। तब से ये एक स्टेचरी बॉडी के रूप में काम करती है हमारे भारत में। मिस्टर अजय त्यागी सेबी के जो है वो इस समय चेयरपर्सन है, ठीक। और एक बात और अगर आगे बात करें अजय त्यागी के बाद, तो फिलहाल के लिए सेबी का हेड ऑफिस मुंबई में है और ये हमारे भारत में सभी स्टॉक एक्सचेंज को रेगुलेट करने के लिए काम करती है। थोड़ा सा मैं बीएसई पर और बात करूंगा। अगर मैं बात करूं बीएसई के बारे में, तो बीएसई के वर्तमान में यानी बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के वर्तमान में एमडी एंड सीईओ है मिस्टर आशीष कुमार चौहान जी। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता रहा हूं, ध्यान से सुनना। बीएसई का जो स्थापना हुआ है, इस्टेब्लिशमेंट जो हुआ है वो हुआ है नाइन, सॉरी, 1875 में। हालांकि 1870 में जो है इसका नींव पड़ गया था, उसको स्थापित करने की बात शुरू की गई थी, लेकिन इस्टेब्लिशमेंट तब से माना जाता है जब से फंक्शन स्टार्ट होता है। तो इसकी इस्टेब्लिशमेंट की बात अगर करें तो 1875 में हुआ है, तो ये ध्यान रखिएगा। आगे ये पूरे एशिया का पहला स्टॉक एक्सचेंज है, ठीक है ना, first stock exchange of Asia. पूरे भारत का नहीं, एशिया का पहला स्टॉक एक्सचेंज है। कौन? बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। इसका पुराना नाम एक और भी कुछ होता है, इसका पुराना नाम था नेटिव शेयर स्टॉक एक्सचेंज, तो ये भी ध्यान में रखिएगा, नेटिव शेयर इसका पुराना नाम था, अर्लियर नेम भी कई बार पूछता है। मुंबई में स्थित है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। एमडी एंड सीईओ मैंने आपको बता दिया मिस्टर आशीष कुमार चौहान जी हैं। फिलहाल के लिए लिस्टेड कंपनी के मामले में पूरे वर्ल्ड में फर्स्ट रैंक रखता है। नंबर ऑफ लिस्टेड कंपनी के मामले में पूरे वर्ल्ड में फर्स्ट रैंक होल्डर है, ये ध्यान रखिएगा। सबसे अधिक पूरे भारत में, पूरे विश्व में लिस्टेड कंपनियां इसी जो है स्टॉक एक्सचेंज में हैं, ठीक है। इनका जो है मैंने आपको ये बता ही दिया है कि इनके इंडेक्स का नाम क्या है, सेंसेक्स के नाम से ये जाने जाते हैं, तो इनके इंडेक्स का नाम सेंसेक्स है। फिलहाल के लिए इनकी बेसिक कंपनियां क्या है, इनकी बेसिक कंपनी जो है आ, वो है थर्टी, और बेसिक कंपनी जो थर्टी है उनको कहा जाता है ब्लू चिप कंपनी, ठीक है ना। Top thirty profit gainer company हमारे भारत में ब्लू चिप कंपनी के नाम से जानी जाती है, ठीक है ना। टॉप थर्टी प्रॉफिट गेनर का मतलब क्या है, पूरे भारत में जितनी भी कंपनियां काम कर रही हैं उन कंपनियों में से जिनका भी जो है मार्केट में प्रॉफिट सबसे ज्यादा होता है उन्हीं को ब्लू चिप कंपनी कहा जाता है। तो ब्लू चिप कंपनियां भारत में जो होंगी वो टॉप थर्टी जो होंगी, जिनका सबसे ज्यादा प्रॉफिट होगा टॉप थर्टी का, उन्हीं को ब्लू चिप कंपनी कहा जाता है, ठीक है ना। अच्छा चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल पे आते हैं जल्दी से। अगला सवाल जरा देखते हैं। अगला सवाल है, हाल ही में उमर क्रेमवेल को अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ का अध्यक्ष चुना गया है, वो इनमें से किस देश से संबंधित है? तो फिलहाल के लिए वो इनमें से India, Russia, USA, Switzerland, none of these, तो वो फिलहाल के लिए स्विट्जरलैंड से संबंधित है, उन्हें स्विट्जरलैंड के रहने वाले हैं। और नाम क्या है? मिस्टर उमर क्रेमवेल, ठीक है। और इनको क्या बनाया गया? अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ का अध्यक्ष बनाया गया है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ के बारे में बात कर ले जरा, तो फिलहाल के लिए इंटरनेशनल बॉक्सिंग फेडरेशन के बारे में मैं बात करूं तो इसकी स्थापना 1946, 1946 में हुई है, जिसका मुख्यालय नहीं हेडक्वार्टर कहाँ है?
आउसेन स्विट्जरलैंड में है, ठीक है ना। आउसेन भी पढ़ सकते हैं, आउसेन भी पढ़ सकते हैं। और फिलहाल के लिए तो मैंने बता ही दिया कि स्विट्जरलैंड से फिलहाल बिलोंग करते हैं इनके अध्यक्ष। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पर। अगला सवाल है, स्वाधीनता सड़क इनमें से कितने देशों के बीच शुरू किया गया, किया जाएगा? तो स्वाधीनता सड़क फिलहाल के लिए इनमें से दो देशों के बीच में शुरू किया जाएगा, जिसका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। दो देशों के बीच ये शुरू किया जाएगा, ठीक है ना। अच्छा, कौन कौन से देश के बीच में, तो ये भी ध्यान रखिएगा, अगर ये पूछ ले तो स्वाधीनता सड़क अभी फिलहाल के लिए इंडिया और बांग्लादेश के बीच में शुरू किया जाएगा। फिलहाल के लिए ये ध्यान रखिएगा, बांग्लादेश के बीच और भारत के बीच शुरू किया जाएगा। फिलहाल दोनों देशों में से मैं अगर बांग्लादेश के बारे में बात कर लूं तो बांग्लादेश की राजधानी है ढाका, करेंसी है टका, पीएम का नाम है शेख हसीना, राष्ट्रपति का नाम है अब्दुल हमीद। बांग्लादेश की सीमा से लगे भारत के कितने राज्य हैं? पांच राज्य। कौन कौन से हैं? तो एक है आपका पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, आसाम, मेघालय और मिजोरम। मैं स्टैटिक पार्ट कवर कर रहा हूं आप लोग का, ताकि आप लोग को क्लियर हो जाए, याद हो जाए चीजें। तो बांग्लादेश के सीमा से हमारे देश के पांच राज्य लगे हुए हैं। उन पांच राज्यों में से कौन कौन से राज्य हैं? पश्चिम बंगाल यानी वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा, आसाम, मेघालय और मिजोरम। कुछ और पॉइंट्स भी देखते हैं जरा बांग्लादेश के बारे में। तो बांग्लादेश के बारे में एक पॉइंट आपको यहाँ नजर आएगा कि बांग्लादेश के शहादत रहमान ने अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार जीता है। ये एक पॉइंट याद रखिएगा, ये एग्जाम में आ सकता है। विश्व बैंक ने बांग्लादेश को 200 मिलियन डॉलर के ऋण की मंजूरी दी है। 200 मिलियन डॉलर, ये वैल्यू याद रखिएगा, और किसने दिया ये भी याद रखिएगा। भारत और बांग्लादेश के नौसेनाओं के बीच सी ए आर ए टी यानी कि कैरेट नौसेना अभ्यास किया गया है। भारत और बांग्लादेश के नौसेनाओं के बीच, नौसेना बोल रहा हूं, इसका साफ मतलब क्या है कि नेवल एक्सरसाइज है। बांग्लादेश ने दुष्कर्म के मामले में मृत्युदंड का प्रावधान किया है। अभी हाल ही में यह अमेंडमेंट किया गया है, रेप के केस में डायरेक्ट डेथ पेनाल्टी की बात की है। बांग्लादेश में no mask no service policy अभी लागू की गई है और सबसे इंपॉर्टेंट, अपने सभी नागरिकों को free of cost Covid 19 vaccine देने की घोषणा भी बांग्लादेश ने कर दी है। ठीक है, तो ये कुछ पॉइंट्स थे बांग्लादेश के बारे में जो इंपॉर्टेंट है। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। अगला सवाल है, आईसीसी टेस्ट रैंकिंग के अनुसार कौन सा खिलाड़ी अंतर, आ, आ, खिलाड़ी ऑलराउंडर की श्रेणी में शीर्ष स्थान पर है? फिर से क्वेश्चन बोल रहा हूं, बोल रहा हूं, according to ICC test ranking which player is at the top position in the allrounders category? Option है आपके Ben Stokes, Jason Holder, Ravindra Jadeja, Shakib Al Hasan, none of these. फिलहाल के लिए अगर देखा जाए तो इस सवाल का जवाब आता है option number A Ben Stokes, जिसको फर्स्ट रैंक मिला है। वहीं Jason Holder second rank holder हैं। बेन स्टोक्स इंग्लैंड देश से बिलोंग करते हैं, ध्यान रखिएगा, इंग्लैंड देश के जो ऑलराउंडर हैं। जेसन होल्डर वेस्ट इंडीज से हैं, तो ये ध्यान रखिएगा। रविंद्र जडेजा जो है, यहाँ पर आई होगा, यू लिख दिया, ये आई होगा, रविंद्र जडेजा होगा। तो मिस्टर रविंद्र जडेजा जो है वो इंडिया से बिलोंग करते हैं, इनको थर्ड रैंक मिला हुआ है। और फोर्थ रैंक पे है बांग्लादेशी ऑलराउंडर साकिब अल हसन, ठीक है, और ये बांग्लादेश से हैं।
तो फ़िलहाल के लिए ये चारों लोग रैंकिंग वाइज मैंने लिखा है, ये ध्यान रखिएगा। Ben Stokes, Jason Holder, Ravindra Jadeja, Shakib Al Hasan. ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पर। अगला सवाल है आपके बीच में 2020 में गूगल पर किस शब्द को सबसे अधिक बार खोजा गया है? Which word is searched most often of often on Google in 2020? आपके ऑप्शंस हैं lockdown, Covid 19, Rhea Chakraborty, IPL, none of these. फ़िलहाल के लिए इस सवाल के हिसाब से जवाब देखें तो ऑप्शन नंबर डी आईपीएल यानी इंडियन प्रीमियर लीग, जिसको अभी हाल ही में संपन्न किया गया है। यूएई में यह शेड्यूल किया गया था, इसका वेन्यू इस बार यूएई में था। भारत में कोविड 19 के केस को देखते हुए शेड्यूल नहीं किया गया था और बिना दर्शकों का ये इस बार का जो है इंडियन प्रीमियर लीग का पूरा का पूरा मामला हुआ है। एक बात और मैं आपको बता दूँ, इंडियन प्रीमियर लीग इस बार पांचवी बार कौन जीता है? मुंबई इंडियंस ने जीता है। ठीक है, और इसका रनर अप कौन रहा है? रनर अप रहा है यानी उप विजेता रहा है दिल्ली कैपिटल्स यानी डीसी। फ़िलहाल के लिए मैंने आपको बोला कि गूगल पर सबसे अधिक बार 2020 में कोई अगर शब्द सर्च किया गया है तो वह है आईपीएल। एक बात और मैं आपको इंटरेस्टिंग बताऊँ तो याहू पर सबसे अधिक बार खोजा जाने वाला टीवी सीरियल पूरे विश्व में कौन सा रहा है? तो वो है तारक मेहता का उल्टा चश्मा। ठीक है, ये सीरियल सबसे अधिक बार याहू पर सर्च किया गया है टीवी सीरियल के कैटेगरी में। ठीक है ना, चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पर। रसिया के द्वारा हाल ही में कौन सा रॉकेट लॉन्च किया गया है? रसिया के द्वारा हाल ही में कौन सा रॉकेट लॉन्च किया गया है? और इसके ऑप्शंस में जरा देख लेते हैं, Angara A five, Sputnik A five, Putin A five, Russian A five, none of this. तो फ़िलहाल के लिए अंगारा ए फाइव नाम से उन्होंने अभी एक रॉकेट सक्सेसफुली टेस्ट किया है, लॉन्च किया है। तो सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फाइव। थोड़ा सा मैं रसिया के बारे में बात करना चाहूँगा आप लोगों से, तो रसिया के बारे में जरा देख लेते हैं। राजधानी कहाँ है? मास्को है रसिया का। वहीं अगर हम करेंसी की बात करें तो रूबल इनकी करेंसी है। राष्ट्रपति का नाम है व्लादिमीर व्लादिमीर पुतिन। प्रधानमंत्री क्या है? मिखाइल मिशुस्टीन इनके प्राइम मिनिस्टर हैं। संसद का नाम इनके ड्यूमा है। कुछ और फैक्ट्स देख लेते हैं जरा रसिया के बारे में। तो भारत और रसिया के बीच हाल ही में नई राइफल ए के टू हंड्रेड थ्री के नाम से निर्माण की मंजूरी मिली है भारत में। भारत और रूस के बीच इंद्र युद्धाभ्यास का आयोजन हुआ है अभी हाल ही में। भारत और रूस फाइड ऑनलाइन शतरंज ओलंपियाड के संयुक्त विजेता भी बने हैं अभी हाल ही में। अगले पॉइंट पे बात करें तो बारहवीं ब्रिक्स शिखर सम्मेलन दो हजार जो है बारहवीं ब्रिक्स शिखर सम्मेलन सत्रह नवंबर को रसिया के अध्यक्षता में रूस में ही आयोजित किया गया था। ब्रिक्स राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों की दसवीं बैठक भी रसिया के अध्यक्षता में किया गया और रूस ने अपने राष्ट्रपति के जन्मदिवस पर हाइपरसोनिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया था। तो ये भी सवाल हो सकता है कि किस देश ने अपने देश के राष्ट्रपति के जन्म दिवस पर हाइपरसोनिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया था, तो वो था रसिया। तो ये पॉइंट्स थे आपके रसिया के बारे में। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अम्मा मिनी क्लिनिक किस देश सॉरी अम्मा मिनी क्लिनिक किस राज्य में शुरू किया गया है? फिलहाल के लिए मैं ऑप्शंस नहीं बोलूंगा, जहां तक आप सवाल देखेंगे अम्मा शब्द जैसे ही आता है ये आप समझ जाते होंगे कि कहीं ना कहीं बात तमिलनाडु की हो रही है, तो इस हिसाब से ऑप्शन नंबर सी तमिलनाडु एकदम सही हो जाता है। और आप सब जानते हो कि जो तमिलनाडु की पूर्व जो है मुख्यमंत्री रही थी, जो कि अभी नहीं है इस दुनिया में, स्वर्गीय जयललिता जी, उन्हीं के जन्म दिवस पर फिलहाल के लिए अम्मा मिनी क्लिनिक जो है वो शुरू किया गया है। तो अम्मा के नाम से वो फेमस भी थी, तो तमिलनाडु राज्य की सरकार का एक इनिशिएटिव है तमिलनाडु राज्य में। फिलहाल के लिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नीति आयोग ने सार्वजनिक स्वास्थ्य निगरानी के लिए किस नाम से श्वेत पत्र जारी किया है? ठीक है, तो नीति आयोग ने सार्वजनिक स्वास्थ्य निगरानी के लिए फिलहाल के लिए विजन 2035 यानी विजन 2035 के नाम से एक श्वेत पत्र जारी किया है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाता है इस हिसाब से। ठीक है, मैं एक और बात अगर करूं तो इसमें तीन स्तरीय सार्वजनिक स्वास्थ्य प्रणाली को आयुष्मान भारत के साथ समन्वित करने यानी कि जोड़ने, समन्वित करके जन स्वास्थ्य निगरानी को लेकर भारत की परिकल्पना को प्रस्तुत किया गया है। ठीक है ना, तो ये पॉइंट ध्यान रखिएगा कि इसका उद्देश्य क्या था, ये मैंने आपको बताया। एक पॉइंट और, नीति आयोग नेशनल इंस्टीट्यूट, नीति आयोग का फुल फॉर्म मैं आपको बता रहा हूँ, national institution for transforming India. और अगर हम बात करें नीति आयोग के बारे में तो एक बात और भी है कि इसकी स्थापना हमारे देश में हुई है फर्स्ट ऑफ जनवरी 2015 को, प्लानिंग कमीशन का नाम बदलकर। ठीक है ना, इसका हेड ऑफिस दिल्ली में है। और एक बात और ध्यान रखिएगा, इसका चेयरमैन प्राइम मिनिस्टर होता है, वाइस चेयरमैन है मिस्टर राजीव कुमार और इसके सीईओ है मिस्टर अमिताभ कांत। ठीक है, बात करते हैं अगले पॉइंट पर। तो अगला पॉइंट है, किस राज्य ने सभी सरकारी मदरसों और संस्कृत स्कूलों को बंद करने का फैसला किया है? चलिए बात करते हैं जरा ऑप्शंस पर देखते हैं। आसाम, महाराष्ट्र, मिजोरम, राजस्थान, नन ऑफ this. तो सही जवाब इसका है आसाम फिलहाल के लिए, जिसने अभी सभी सरकारी मदरसों और संस्कृत स्कूलों को बंद करने का फैसला किया जो सरकार के अंडर में चलते थे। ठीक है ना, अब जरा बात करते हैं थोड़ा सा सॉरी आसाम के बारे में। तो आसाम के बारे में अगर देखें तो सबसे पहले आसाम की राजधानी कहाँ है? दिसपुर। सीएम का नाम क्या है? सर्वानंद सोनोवाल। ठीक है, राज्यपाल कौन है? जगदीश मुखी वहां के राज्यपाल हैं। राज्यसभा सीट कितनी है आसाम में? तो कुल मिला के है सात। लोकसभा सीट की संख्या है चौदह और विधानसभा सीट की संख्या एक सौ छब्बीस। वहीं राष्ट्रीय उद्यान नेशनल पार्क की बात कर ले तो बहुत ही इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क आपको यहाँ पे मिलेगा। एक है डिब्रू साइखोवा नेशनल पार्क, कहां पर? वो है आसाम में। नामेरी नेशनल पार्क भी आसाम में, ओरंग नेशनल पार्क आसाम में, Kaziranga national park, Manas national park और देहिंग नेशनल पार्क, ये सब नेशनल पार्क कहां पर है? आसाम में। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको बता रहा हूं, ये ध्यान से लिख लेना अपनी कॉपी में, एग्जाम में आपको देखने को मिल जाता है। आगे बात करते हैं जरा आसाम की कुछ प्रमुख योजनाओं के बारे में। तो एक बहुत ही प्रमुख योजना भी हाल ही में शुरू की गई है, स्वनिर्भर नारी आत्मनिर्भर योजना प्रारंभ किया गया आसाम में। स्वनिर्भर नारी आत्मनिर्भर योजना।
ठीक है ना। अच्छा, अगर बात करें कुछ और पॉइंट्स पर, तो पीसीएस की परीक्षा में ट्रांसजेंडर्स को शामिल करने वाला पहला राज्य कौन बना है? आसाम बना है। पहले देश के पहले मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क की आधारशिला किसने रखा है? आसाम ने। गाय अस्पताल का उद्घाटन करने वाला पूर्वोत्तर क्षेत्र का पहला राज्य कौन सा बना है? आसाम बना है। काटी बिहू उत्सव भी हाल ही में कहा मनाया गया था? आसाम में। वहीं राज्य में होने वाले विवाह में पारदर्शिता लाने के लिए कानून बनाने की घोषणा भी राज्य सरकार ने किया है। तो एक पॉइंट ये भी है कि किस राज्य में विवाह में होने वाले, विवाह में पारदर्शिता लाने के लिए एक कानून बनाने की घोषणा की है, तो वो होगा आसाम। आसाम में toll free tele education helpline number भी शुरू किया गया है और ये बहुत ज्यादा सुविधाजनक है वहां के लोगों के लिए। रायमोना नेशनल पार्क को भी मंजूरी मिला है अभी हाल ही में आसाम में, ठीक है ना, उसके बनाने को लेकर। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पर। हाल ही में नेपाल में रॉयल बंगाल टाइगर समुद्र तल से कितने मीटर की ऊंचाई पर देखा गया है? थोड़ा सा देखने में अटपटा सवाल लगता होगा, लेकिन इस पर एक छोटी सी बात जरूर करूंगा। फिलहाल के लिए इस, इस सवाल के जवाब पे आए तो ऑप्शन नंबर बी 3000 मीटर, समुद्र से 3000 मीटर की ऊंचाई पर, यानी समुद्री तल से 3000 मीटर की ऊंचाई पर देखा गया है। लेकिन आप कहोगे सर ये सवाल किस हिसाब से आपने बनाया? देखो आपको मैं बता दूं, रॉयल बंगाल टाइगर जनरली इतनी ऊंचाई पर नहीं देखे जाते हैं जो कि नेपाल में देखा गया है। सवाल उल्टा मैंने कर दिया जानबूझ के। सवाल ये हो सकता था कि अभी हाल ही में समुद्र तल से 3000 मीटर की ऊंचाई पर रॉयल बंगाल टाइगर किस देश में देखा गया है, तो उस हिसाब से आपका जवाब हो जाएगा नेपाल। ठीक है, बढ़ते हैं अगले सवाल पर। अगला सवाल है, इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने कौन सा ऐप लॉन्च किया है? अभी हाल ही में एक यूपीआई ऐप लॉन्च किया गया है, किसके द्वारा? India post payment bank, in short में क्या कहते हैं, आईपीपीबी। तो आईपीपीबी के द्वारा अभी हाल ही में डॉक पे नाम का एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया है। थोड़ा सा मैं अगर आईपीपीबी यानी इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के बारे में बात करूं तो इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक फिलहाल के लिए इसके, इसके एमडी एंड सीईओ कौन है? मिस्टर जे वेंकटा, वेंकटरामू, ठीक है ना, मिस्टर जे वेंकटाराम, वेंकटरामू, और हेड ऑफिस इनकी दिल्ली में है। फिलहाल के लिए पेमेंट बैंक है, ध्यान रखिएगा। हमारे देश में पेमेंट बैंक का कॉन्सेप्ट जो आया था, ये कॉन्सेप्ट सन 2014 में लाया गया था। तो ये कॉन्सेप्ट हमारे देश में लाया गया आरबीआई के द्वारा। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। हाल ही में संसद हमलों में हमले की 19वीं वर्षगांठ पर एक पुस्तक का विमोचन किया गया है, इसमें से किसके द्वारा यह पुस्तक का विमोचन किया गया? तो फिलहाल के लिए अभी हाल ही में एक पुस्तक विमोचित की गई है या इनोग्रेट की गई है हमारे देश में, किसके ऊपर? संसद के ऊपर हमला जो हुआ था उन, उसकी उन्नीसवीं वर्षगांठ पर, ठीक है ना। 2001 में वो हमला हुआ था और उसकी 19वीं वर्षगांठ पर यह पुस्तक का, का विमोचन यानी इनोग्रेशन किया गया है हमारे देश के पार्लियामेंट के लोअर हाउस के स्पीकर मिस्टर ओम बिरला के द्वारा, यानी लोकसभा के अध्यक्ष या सभापति कह लो, कौन है? मिस्टर ओम बिरला, उनके द्वारा। पुस्तक का नाम क्या है अगर कोई पूछे तो क्या कहोगे? The शौर्य अनबाउंड, द शौर्य अनबाउंड ये फ़िलहाल के लिए बुक का नाम है। हिंदी में इसका ट्रांसलेशन जो हुआ उसमें इसका नाम क्या रखा गया है? समुंदर सामवे बूंद में, सामने नहीं है सामवे है, ये बात ध्यान रखिएगा। एक बात और मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर ध्यान रखिएगा, जो ये आपको मैंने बताया है द शौर्य अनबाउंड, ये फ़िलहाल के लिए हमारे देश के सीआरपीएफ जो सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स है उसके शौर्य गाथा के रूप में किया गया है, जो है लिखा गया है इसमें, क्योंकि उन्होंने ही पूरा मोर्चा संभाला था उस हमले में। बढ़ता हूं अगले सवाल पर। अगला सवाल है, कोटक महिंद्रा बैंक का एमडी फिर से उदय कोटक को नियुक्त किया गया है। निम्न में से बैंकों का एमडी एंड सीईओ कौन नियुक्त करता है? ऑप्शन है इसके, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये और इंपॉर्टेंट भी। ऑप्शन है आपके central board of particular bank, RBI, central government, IBA, none of these. फिलहाल के लिए मैं आपको बता दूं, ये जानकारी के तौर पे भी ध्यान रखिएगा, बहुत सारे लोग बोलते हैं central board of particular bank, जो कि गलत जवाब होगा। इसका सही जवाब है आरबीआई। चाहे बैंक प्राइवेट हो या गवर्नमेंट, प्राइवेट बैंक का तो आरबीआई ही तय करेगा, गवर्नमेंट का हो सकता है उसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का कुछ हस्तक्षेप हस्तक्षेप यानी कि इंटरफेरेंस हो सकता है, बट प्राइवेट बैंक का एमडी एंड सीईओ कौन बनेगा ये बात आरबीआई तय करता है, किसी भी बैंक का सेंट्रल बोर्ड नहीं तय कर सकता, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो थोड़ा सा कोटक महिंद्रा बैंक के बारे में बात कर लूं तो फिलहाल के लिए स्थापना 2003 में हुआ, हेड ऑफिस मुंबई में, और मैंने बता ही दिया है दोबारा से यानी कि रीअपॉइंट हुए मिस्टर उदय कोटक, इसके कौन है? सीईओ एंड एमडी। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, किस देश ने भारत के साथ स्वच्छ गंगा मिशन के समझौते पर हस्ताक्षर किया? और सही जवाब है इसका नॉर्वे, फिलहाल के लिए, जिसने भारत सरकार के साथ इस स्वच्छ गंगा मिशन पर समझौते पर हस्ताक्षर किया है। अगर मैं नॉर्वे की बात कर लूं तो नॉर्वे की राजधानी है ओस्लो, मुद्रा है इसकी क्रोन, प्राइम मिनिस्टर है एर्ना सोलबर्ग, ये भी ध्यान में रखा गया इनके प्राइम मिनिस्टर का नाम एर्ना सोलबर्ग। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आता हूं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कैलाश मानसरोवर भवन का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? तो फिलहाल के लिए कैलाश मानसरोवर भवन का उद्घाटन किया गया है हमारे देश के यूपी राज्य के गाजियाबाद शहर में। तो गाजियाबाद एकदम इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगर राज्य पूछे तो यूपी आप बोलेंगे, और अगर राज्य पूछने के बजाय अगर वो शहर पूछे तो गाजियाबाद में। इनॉग्रेट किसने किया? यूपी के ऑनरेबल सीएम यानी chief minister mister Aditya Yoginath, sorry यो आदित्यनाथ योगी जी, आ, उल्टा मैंने नाम बोल दिया, कई बार हो जाता है, चामे की जीवला में फेंका जाला कबो कबो, ठीक है ना। तो आदित्यनाथ जी यानी कि योगी जी, ठीक है। अच्छा, थोड़ा सा यूपी के बारे में मैं बात करूं उससे पहले एक चीज और ध्यान में रखिए, उत्तर प्रदेश की सरकार ने भी बोला है, एक अनाउंसमेंट किया है कि यूपी के हर जिले में एक मेडिकल कॉलेज बनाने की योजना बनाई जा रही है यूपी सरकार की तरफ से। तो ये पॉइंट भी ध्यान रखिए, क्या पता आपसे सवाल पूछ ले कि इनमें से किस राज्य सरकार ने अपने हर जिले में मेडिकल कॉलेज खोलने की योजना बनाई है, तो उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने। अब मैं बात कर रहा हूं जरा उत्तर प्रदेश के बारे में। हाँ, राजधानी इनकी लखनऊ में है, ये सब जानते हैं। सीएम है मिस्टर योगी आदित्यनाथ जी, राज्यपाल है जो श्रीमती आनंदीबेन पटेल, और ये एक बात ध्यान रखिएगा एमपी की भी राज्यपाल है, ठीक है ना। राज्यसभा की सीट है 31, लोकसभा की सीट है 80 और नंबर ऑफ़ सीट्स हैं विधानसभा के 403 यानी 403। अगर नेशनल पार्क की बात कर लें तो दुधवा नेशनल पार्क, राष्ट्रीय चंबल अभयारण्य, नवाबगंज पक्षी अभयारण्य, चंद्रप्रभा वन्य जीव अभयारण्य, ये सब इंपॉर्टेंट है। दुधवा खास तौर से बहुत फेमस है जो कि लखीमपुर खीरी में है, तो राष्ट्रीय उद्यान भी ध्यान में रखिएगा। वहीं आगे अगर बात कर लूं उत्तर प्रदेश की योजनाओं पर, तो टीबी रोगियों का पता लगाने के लिए राज्य में एक अभियान चलाया गया है, ये ध्यान रखिएगा। मिशन रोजगार नामक अभियान चलाया गया है, ये भी ध्यान रखिएगा। और हर्बल रोड प्रोजेक्ट परियोजना भी कहाँ चलाई गई है? उत्तर प्रदेश में। इसमें रोड के किनारे जो है आयुर्वेदिक पेड़ लगाए जाएंगे। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं उत्तर प्रदेश के बारे में कुछ और पॉइंट्स पर। तो उत्तर प्रदेश का अगला पॉइंट है कि विश्व की पहली वैज्ञानिक पुस्तक बाय बाय कोरोना का विमोचन राज्यपाल के द्वारा किया गया है, तो ये पॉइंट ध्यान रखिएगा। अयोध्या में दिए के सबसे बड़े प्रदर्शन के लिए गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया है, ये भी ध्यान रखिएगा। डीके ठाकुर को लखनऊ का नया पुलिस कमिश्नर नियुक्त किया गया, ये पॉइंट भी ध्यान रखना है आपको। लखनऊ का पुलिस कमिश्नर को डीके ठाकुर। सूर सरोवर झील को रामसर साइट का दर्जा दिया गया है जो कि यूपी में है। पीलीभीत टाइगर रिजर्व ने बांधों की संख्या दोगुनी करने पर अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त किया है, ध्यान रखिएगा। पीलीभीत टाइगर रिजर्व में बांधों की संख्या, सॉरी बाघों की संख्या दोगुनी हुई है, ये ध्यान रखिएगा। अयोध्या हवाई अड्डे का नाम बदलकर मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम हवाई अड्डा कर दिया गया है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। शिपिंग मंत्रालय में सरयू नदी पर रामायण क्रूज सेवा प्रारंभ किया गया, जो कि अभी कुछ दिन पहले का ही करंट अफेयर मैंने आप लोग को बताया था। शिपिंग मंत्रालय में जो है मंत्रालय ने जो है रामायण क्रूज सेवा जो है प्रारंभ किया है, जिसके अंतर्गत जो है सरयू नदी के स्थित जो है जितने भी भगवान राम से संबंधित प्लेस हैं उसको घुमाया जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं अगले सवाल पर। तो अगला सवाल है, किस देश के समुद्री तट पर बानवे हजार कछुए पैदा हुए हैं? तो फिलहाल के लिए इसका सही जवाब है ब्राजील देश के समुद्री तट पर नौ बानवे हजार यानी नाइन्टी टू थाउजेंड कछुओं कछुए पैदा हुए हैं। ठीक है ना। अच्छा, एक बात और अगर आपसे डिस्कस करूं तो ब्राजील की जो राजधानी है वो ब्राजील ब्रासीलिया है। आ, ब्राजीलिया भी पढ़ते हैं कुछ लोग, कुछ लोग ब्रासीलिया पढ़ते हैं, अपना अपना एसेंट है पढ़ने का। मुद्रा इनकी रियाल है और राष्ट्रपति कौन है? जे आर बोल्सनारो, ये राष्ट्रपति हैं। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। उत्तराखंड राज्य सरकार ने महिला स्वयं सहायता समूहों को कितना धनराशि सहायता के रूप में प्रदान करने की घोषणा की है? इसके सही जवाब पे अगर आए तो पचास हजार रुपया, फिफ्टी थाउजेंड रुपी फिलहाल के लिए है, जो उन्होंने धनराशि सहायता के रूप में देने की बात की है महिला स्वयं सहायता समूहों को। ठीक है ना, सेल्फ हेल्प ग्रुप किसके लिए? फीमेल्स का जो है। अच्छा, अगर बात करें उत्तराखंड के बारे में तो उत्तराखंड राज्य की स्थापना 9 नवंबर 2000 सन 2000 को किया गया था। राजधानी इनका गर्मी के दिनों की राजधानी, ग्रीष्मकालीन राजधानी देहरादून है, वहीं गैरसैंण है इनकी वैसे राजधानी। अगर आपसे ग्रीष्मकालीन पूछे तो देहरादून, अगर वैसे पूछे तो गैरसैंण आप बोलेंगे इनकी राजधानी। सीएम इनके कौन है? मिस्टर त्रिवेंद्र सिंह रावत। राज्यपाल कौन है? बेनी रानी जो है बेबी रानी मौर्य जी हैं।
राज्यसभा सीट कितनी है? तीन है, लोकसभा सीट है पाँच और विधानसभा सीट है सत्तर। ठीक है, कुछ और पॉइंट जरा देखते हैं। तो कुछ और पॉइंट्स में अगर आप देखें तो उत्तराखंड की प्रमुख योजनाएँ कौन कौन सी है? राज्य के डीएमसी में ने प्लास्टिक लाओ मास्क ले जाओ पहल शुरू किया है। एकीकृत आदर्श कृषि ग्राम योजना का उद्घाटन किया गया है और राज्य के सभी राजकीय महिलाओं, महाविद्यालयों और विश्वविद्यालयों में वाईफाई की सेवा प्रारंभ की गई है। ये पॉइंट ध्यान में रखिएगा। कार्बेट टाइगर रिजर्व में पहली बार महिला गाइड को नियुक्त किया गया है उत्तर, उत्तराखंड में। रंजना कला को राज्य के प्रधान मुख्य संरक्षक के रूप में नियुक्त किया गया है। देश के सबसे लंबे मोटर बेल सिंगल लेन पुल का उद्घाटन कहाँ किया गया? उत्तराखंड में किया गया है। राज्य के पौड़ी ज़िले में प्रथम नयार घाटी एडवेंचर फेस्टिवल का उद्घाटन किया गया है। ये भी पॉइंट ध्यान रखिएगा। भारत का पहला मास गार्डन नैनीताल में स्थापित किया गया है, ये भी पॉइंट ध्यान में रखिएगा। राज्य में सूर्यधार झील का लोकार्पण किया गया है और अशोक कुमार को राज्य का नया डीजीपी नियुक्त किया गया है। ठीक है, डिप्टी जनरल ऑफ़ पुलिस नियुक्त किया गया है। अब बात करते हैं अगले सवाल पर, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पुरुष हॉकी विश्व कप का 2023 पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 भारत के किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? तो फ़िलहाल के लिए इसका वेन्यू इंडिया, लेकिन कौन सा राज्य है? तो आपका सही जवाब है उड़ीसा। उड़ीसा राज्य के भुवनेश्वर में होगा। अभी कुछ दिन पहले ये जो इसके पहले का संस्करण हुआ वो भी उड़ीसा के भुवनेश्वर में ही हुआ है, ये भी उड़ीसा के भुवनेश्वर में ही होगा। बढ़ते हैं जरा बात करते हैं इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के बारे में, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय हॉकी संघ के बारे में। तो 1924 में इसकी स्थापना हुई है, ठीक है। इनका हेडक्वार्टर कहाँ है? लाउसेन स्विट्जरलैंड में इनकी स्थापना, सॉरी हेडक्वार्टर है। प्रेसिडेंट है इनके कौन है? मिस्टर नरिंदर बत्रा जी हैं जो प्रेसिडेंट हैं, और सीईओ हैं इनके थेरी वेल, ठीक है ना, थेरी वेल इनके जो है सीईओ है। बढ़ते हैं अगले बात पर आते हैं जरा उड़ीसा के बारे में। तो उड़ीसा के देखो, उड़ीसा के बारे में अगर बात करें तो राजधानी है भुवनेश्वर, सीएम है मिस्टर नवीन पटनायक, राज्यपाल है मिस्टर गणेशी लाल, राज्यसभा सीट है दस, लोकसभा सीट है इक्कीस, विधानसभा सीट है एक सौ सैंतालीस। राजकीय नृत्य कौन कौन से नाम वहां है? उड़ीसी, छऊ, मयूर और कोयल। राष्ट्रीय उद्यान कौन कौन से हैं? तो सिमलीपाल और भितरकनिका, मोस्ट इंपॉर्टेंट है भितरकनिका, ये दोनों राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर हैं? उड़ीसा में। वहीं उड़ीसा के प्रमुख योजनाएँ देखें तो सुलज व ड्रिंकिंग फॉर टैप मिशन योजना कहाँ शुरू किया गया? उड़ीसा में। मोह विद्युत पोर्टल का शुभारंभ कहाँ किया गया? उड़ीसा में। विश्व निमोनिया दिवस पर सांस अभियान कहाँ शुरू किया गया? उड़ीसा में। सुमंगल वेब पोर्टल का शुभारंभ कहाँ किया गया? उड़ीसा में। संयुक्त कोस्टल सुरक्षा अभ्यास सागर कवच अब आरंभ किया गया कहाँ? उड़ीसा में। ठीक है, कुछ और पॉइंट देखते हैं जरा उड़ीसा के बारे में। तो मानव और पशु संघर्ष को कम करने के लिए टास्क फोर्स का गठन किस राज्य में हुआ? उड़ीसा में। पिनाका रॉकेट प्रणाली के उन्नत संस्करण का सफल परीक्षण किस राज्य में किया गया? उड़ीसा में। नौवां अंतर्राष्ट्रीय रेत कला महोत्सव उड़ीसा राज्य में आयोजित किया गया, तो ये पॉइंट भी उड़ीसा का ध्यान में रखिएगा। अभी हाल ही में ये मिला है, ठीक है ना।
ये रेत नहीं होगा, रेट नहीं होगा, रेत है, यानी कि सैंड आर्ट फेस्टिवल, ठीक है ना। नेक्स्ट अब बात करते हैं जरा करंट अफेयर एट अ ग्लांस, क्योंकि क्वेश्चन नंबर आप नंबर ऑफ क्वेश्चन ज्यादा थे तो मैं एक लाइन में सरसरी तौर पे इसको रिपीट कर देता हूं। 15 दिसंबर को लोहार सॉरी लोसार महोत्सव किस राज्य में मनाया गया? लद्दाख में। बीमा कंपनी कौन सी थी जिसने hashtag got your covered got you covered अभियान शुरू किया? तो भारतीय एक्सा लाइफ इंश्योरेंस ने। ऊर्जा संरक्षण के अधीन ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी यानी कि बीई के द्वारा राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस प्रत्येक वर्ष 14 दिसंबर को मनाया जाता है। इनमें से ऊर्जा मंत्रालय के राज्य मंत्री कौन है? तो मिस्टर राजकुमार सिंह है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं तो अगला सवाल है अबू धाबी ग्रैंड प्रिक्स 2020 किसने जीता है? इसका सही जवाब था मैक्स वार्स्टपेन ने जीता है। फिलहाल के लिए अगर आगे बात करें तो तमिलनाडु राज्य में दुनिया का सबसे बड़ा स्कूटर कारखाना किसके द्वारा बनाया गया है? तो ओला के द्वारा बनाया जाएगा। E agriculture spot market platform BEAM, इसमें से किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो सही जवाब क्या था? बीएसई यानी बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, जिसको सेंसेक्स के नाम से भी जाना जाता है। आगे बात करें तो हाल ही में उमर क्रेम, क्रेमलेव को अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ का अध्यक्ष चुना गया। इसमें से वो किस देश के से संबंधित है? तो स्विट्जरलैंड से संबंधित है। फिलहाल के लिए स्वाधीनता सड़क इनमें से कितने देशों के बीच में शुरू किया गया है? तो इस ये दो देशों के बीच में, भारत और बांग्लादेश। आईसीसी टेस्ट रैंकिंग के अनुसार कौन सा खिलाड़ी ऑलराउंडर की श्रेणी में शीर्ष स्थान पर है? तो बेन स्टोक्स, भारत के रविंद्र जडेजा तीसरे रैंक पर है, जेसन होल्डर दूसरे पर है और रविंद्र जडेजा तीसरे पर है, साकिब अल हसन जो है वो चौथे स्थान पर। 2020 में गूगल पर किस शब्द को सबसे अधिक बार खोजा गया या सर्च किया गया है? तो आईपीएल शब्द को, यानी कि इंडियन प्रीमियर लीग को। रूस के द्वारा हाल ही में कौन सा रॉकेट लॉन्च किया गया है? तो अंगारा ए फाइव ये रॉकेट लॉन्च हुआ है रसिया के द्वारा। अम्मा मिनी क्लिनिक किस राज्य में शुरू किया गया है? तो तमिलनाडु, बिल्कुल सही जवाब होगा। नीति आयोग ने सार्वजनिक स्वास्थ्य निगरानी के लिए किस नाम से श्वेत पत्र जारी किया? तो विजन 2035 के नाम से। किस राज्य ने सभी सरकारी मदरसों और संस्कृत स्कूलों को बंद करने का फैसला किया है? तो असम राज्य की सरकार ने किया है। अभी हाल ही में नेपाल में रॉयल बंगाल टाइगर समुद्र तल से कितने मीटर की ऊंचाई पर देखा गया है? तो दो तीन हजार जो है ऊंचाई पर देखा, तीन हजार मीटर की ऊंचाई पर देखा गया है, ध्यान रखिएगा। इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने कौन सा ऐप लॉन्च किया है? डॉक पे के नाम से एक ऐप लॉन्च किया है। हाल ही में संसद हमले के उन्नीसवीं वर्षगांठ पर एक पुस्तक विमोचन किया गया, इनमें से किसके द्वारा यह पुस्तक विमोचन किया गया? तो मिस्टर ओम बिरला के द्वारा यह पुस्तक का विमोचन किया गया है। कोटक महिंद्रा बैंक का एमडी फिर से उदय कोटक को नियुक्त किया गया, इनमें से निम्न में से कौन बैंक का एमडी एंड सीईओ नियुक्त करता है भारत में? तो आरबीआई करता है, ठीक है। किस देश ने भारत के साथ स्वच्छ गंगा मिशन के समझौते पर हस्ताक्षर किया? तो नॉर्वे देश ने किया है। कैलाश मानसरोवर भवन का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? तो गाजियाबाद यूपी में हुआ है।
किस देश के समुद्री तट पर बानवे हज़ार कछुए पैदा हुए हैं? तो ब्राज़ील देश के। उत्तराखंड राज्य सरकार ने महिला स्वस्थ स्वयं सहायता समूह को कितना धनराशि सहायता के रूप में प्रदान करने की घोषणा की? तो सही जवाब है आपका पचास हज़ार रुपया। और आखिरी सवाल मैंने डिस्कस किया था, पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का पुरुषों भारत के देश का जो आयोजन है, भारत के किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? तो सही जवाब है उड़ीसा के भुवनेश्वर में आयोजित किया जाएगा। तो ये था कंप्लीट आपका करंट अफेयर। उम्मीद करता हूं कि आप लोग को आज का करंट अफेयर पसंद आया होगा। इसमें मैंने 15 और 16 दो दिनों का करंट अफेयर इसमें मैंने जो है, सॉरी 16 और 17 दो दिनों का करंट अफेयर मैंने इसमें आप लोगों का कवर किया है। आ, फिर से एक बार मैं आप लोगों से सॉरी बोलना चाहूंगा, मैं दो दिनों से लाइव नहीं मिल पा रहा था। कल से लाइव आप लोग को मिलूंगा उसी टाइम पर उसी जगह पर। लाइव न मिल पाने के लिए मलाल है मुझे, लेकिन मैंने आपका कवर किया है दो दिन का ये रिकॉर्डेड वीडियो के माध्यम से। तो वीडियो देखिएगा और कमेंट करके जरूर बताइएगा ये वीडियो कैसा लगा आप लोग को। कोई और भी अगर डिमांड हो तो स्पेशली आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं, ठीक है ना। तो आज इतना ही रखते हैं, मिलते हैं फिर अपने अगले करंट अफेयर के लाइव सेशन में। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद। जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।